राग बहार राग बहार की उत्पत्ती काफी थाट से हुई है इस राग में कोमल गंधार यानि कोमल ग तथा दोनो निशाद यानि शुद्ध नी और कोमल नी प्रियोग किये जाते हैं शुद्ध नी इसके आरोह में और कोमल नी इसके अवरोह में प्रियोग किये जाते हैं इस राग के आरोह में रिशब यानि रे और अवरोह में धैवत यानि धः ये दोनो वर्जित स्वर हैं इस प्रकार इसके आरोह और अवरोह में छेह छेह स्वरों के प्रियोग होने के कारण इस राग की जाती शाडव शाडव है इसका वादी स्वर्ग मध्यम यानि महे और समवादी स्वर्ग शडज यानि सहे इस राग का गायन समय मध्यरात्री है एवं इसे वसंत रितु में विशेश रूप से गाया जाता है राग बहार के आरोह, अवरोह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिये आरोह निसार गामाः पाः गामाः निसार और अब सुनिये आरोह सानी पार मापगा मारे सार इस राग की पकड इस प्रकार है सामार मापगा मारे निधा निसार अब प्रस्तुत है राग बहार की स्वर्मालिका जो तीन ताल मध्यलय में निबद्ध है इसमें सूलह मात्राएं होती हैं पहले प्रस्तुत है इस राग की स्वर्मालिका की स्थाई सासा निपा मापगा मा निधा निसा सासा निपा मापगा मा निधा निसा सासा निपा मापगा मारे रिसाव सा सा मा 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 पगा मा निधानी निसारे निसा सा सा निपा मा पगा मा निधानी सा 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 निपा मा पगा मा निधानी सा अब प्रस्तुत है इस स्वर्मालिका का अंतरा गामा मा निधानिता सासा नीसा अभी आपने सुनी राग बहार की स्वर्मालिका अब इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना सुनिए बोल है रितु बसंत फिर आई बावरे फिरे सब पूल पूल पर पूलों में है रस बर साई रितु बसंत फिर आई अब प्रस्तु थे इस रचना का अंतरा रांग बी रांगे फूले ये पाते हर दम मुत काते ही लगते बैठ डार उपर बगिया में कोयल ने है कूक सुनाई रितु बसंत फिर आई रितु बसंत फिर आई अभी आपने सुनी रात बहार की स्वर्मालिका साथ ही सुनी इस स्वर्मालिका पर आधारित रचना राग रख बरत राग रख बरते रा रख बरते राग ररत बरते रागे रेट बरेट, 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 रागे